दोस्तों, मैं आज जो ये कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये Padmashri Dr r n Singh के बुक manthan से ली हुई है और मैं इसका पूरा श्रेय उनको दूँगा। तो शुरू करते हैं। आज का शीर्षक है अनुभूति। एक बहुत बड़े अमीर व्यक्ति से एक जगह साक्षात्कार में एक प्रश्न पूछा गया कि आपके जीवन में वह कौन सा क्षण था जब आप बहुत खुश हुए थे। उन्होंने सरल स्वर में बताया कि मेरे जीवन में निम्नांकित चार ऐसे क्षण आए जब मैं बहुत खुश हुआ। नंबर वन, जब मैंने बिजनेस शुरू किया और पहला ऑर्डर लेने में सफल हुआ। नंबर टू, जब मुझे बिजनेस में सर्वाधिक लोकप्रियता का अवार्ड मिला। नंबर थ्री, जब मेरी कंपनी को बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला जिसका समापन अच्छी तरीके से हो गया। और नंबर फोर, जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट, चौथी बार मुझे प्रसन्नता के साथ आत्मसंतोष भी मिला जब मेरे एक दोस्त ने मुझे कुछ विकलांग बच्चों को ट्राई साइकिल देने का आग्रह किया। मैंने उसके आग्रह को स्वीकार कर कुछ ट्राई साइकिल और कृत्रिम अंग दान देने का फैसला किया। जिस दिन यह सामान विकलांग बच्चों को बांटी जा रही थी, मेरे दोस्त ने पाँच से दस मिनट का समय निकालकर मुझे समारोह में आने का आग्रह किया। मैं जल्द ही समारोह से निकल जाऊँगा, यह सोचकर मैं समारोह स्थल पर गया। विकलांग बच्चों के बीच ट्राई साइकिल, कैलिपर आदि का वितरण किया जा रहा था। बच्चों के चेहरे पर अत्यंत खुशी देखकर मुझे बहुत ही शांति मिली। मैं पंद्रह बीस मिनट रहकर निकलने ही वाला था कि मैंने देखा एक बच्चा मेरा पैर पकड़ रहा है। मैंने बच्चे से पूछा, बेटा और क्या चाहिए? मीन्स और कुछ और चाहिए क्या? बच्चे ने बड़ी ही मासूमियत से कहा, अंकल आज आपने ट्राई साइकिल और अन्य सामान देकर हम लोगों की ज़िंदगी ही बदल दी। मैं आपका चेहरा अच्छी तरह देखकर याद रखना चाहता हूँ, क्योंकि जब मैं आपसे स्वर्ग में मिलूँ तो मैं आपको दोबारा धन्यवाद दे सकूँ। बच्चे के इस वाक्य ने मेरा जीवन दर्शन ही बदल दिया और मैंने पाया कि ज़िंदगी में इससे अनु, अच्छी अनुभूति कुछ हो नहीं सकती।